अगर आपको भी कुछ इस प्रकार से radhe prem ki shiromani reel edit करना है, आजा बॉस सिखा देंगे। वीडियो एडिट करने के लिए आपके पास Capcut App होना चाहिए। Capcut App को इंडिया में चलाने के लिए आपके पास कोई सा भी एक वीपीएन होना चाहिए। हम यूज करेंगे सुपर वीपीएन, दोनों में से कोई नहीं है, सबका लिंक मिलेगा नीचे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। सबसे पहले वीपीएन को ओपन करके कनेक्टेड करना होगा। उसके बाद Capcut App ओपन करके प्लस पे क्लिक कीजिएगा। अगर आप VIDEO CLIP में लगाना चाहते हैं तो VIDEO CLIP को ऐड कीजिएगा। अगर आप फोटो में लगाना चाहते हैं तो फोटो पे क्लिक करके जिस फोटो में आप लगाना चाहते हैं उस फोटो को ऐड कीजिएगा। क्रिएट वीडियो पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान लगा करके देखिएगा, अगर आप VIDEO CLIP में लगाना चाहते हैं या फिर फोटो में, ऊपर आपके स्काई दिखना चाहिए जिसमें हम VIDEO CLIP को रिप्लेस करेंगे। समझ गए होंगे। इतना हो जाने के बाद सबसे पहले इसका मुझे फॉर्मेट चेंज करना है, तो नीचे से आगे चलेंगे, रेशियो पे क्लिक करेंगे, नौ बाई सोलह पे क्लिक कीजिएगा, डन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद फोटो पे क्लिक करके इसको आप फुल स्क्रीन में कर दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद इसका जो ड्यूरेशन है जितना बड़ा आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं, तो लगभग आप पंद्रह सोलह सेकेंड रख सकते हैं। उसके बाद आप स्टार्टिंग में आ जाइएगा, ओवरले पे क्लिक कीजिएगा, एड ओवरले पे क्लिक करके राधे कृष्णा वाला जो VIDEO CLIP है उसको आप ऐड कीजिएगा। लिंक दे देंगे नीचे, डाउनलोड करके ऐड कीजिएगा। वीडियो पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ऐड कीजिएगा, ऐड वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद कट वाला आइकन पे क्लिक करके कट कीजिएगा, इसको आप एडजस्ट कीजिएगा। तो हम कुछ इस प्रकार से जूम कर लेते हैं। उसके बाद ऊपर ले चलते हैं कुछ इस प्रकार से, हम अपने स्काई के ऊपर ओवरलैप कर देते हैं कुछ इस प्रकार से। इतना हो जाने के बाद अब इसमें मुझे मास्किंग लगाना है, तो नीचे से आगे की तरफ चलिएगा, आगे आपको देखने को मिल जाएगा मास्क। मास्क को ओपन कीजिएगा। उसके बाद स्प्लिट पे क्लिक करके ये जो लाइन है थोड़ा सा नीचे कर दीजिएगा, एरो को खींच करके थोड़ा सा शैडो टाइप से बना दीजिएगा। उसके बाद डन पे क्लिक कीजिएगा। अगर VIDEO CLIP का कोई सा भी कलर आपके शरीर पर आ जाता है तो उसको रिमूव करने के लिए दो तरीका है, सबसे आसान बता देते हैं। सबसे पहले आप ब्लेंड को ओपन कीजिएगा, तो चलिए हम यहाँ से ब्लेंड को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्लाइड, स्लाइड पे क्लिक कीजिएगा तो VIDEO CLIP का जो भी कलर होगा वो आपके आगे चला जाएगा, आपके शरीर से रिमूव हो जाएगा। अगर फिर भी रिमूव नहीं होता है तो दूसरा तरीका भी हम सीख लेते हैं। यहाँ से नॉर्मल पे क्लिक कीजिएगा, डाउन पे क्लिक कीजिएगा। सबसे पहले इसको हम इक्वल साइज में कर लेते हैं, तो चलिए इसको हम इक्वल साइज में कर लेते हैं। स्प्लिट करेंगे, आगे का जो फालतू भाग है इसको हम डिलीट कर लेते हैं। यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान लगा करके देखिएगा। आपका जो मेन फोटो है उस पर आप क्लिक कीजिएगा, इसको आप कॉपी कीजिएगा, आगे की तरफ चलिएगा, कॉपी पे क्लिक करके डबल कीजिएगा, अगले भाग पे आकर के यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ओवरले, ओवरले पे क्लिक करके इसको आप लेयर बना दीजिएगा। उसके बाद दबा करके रखिएगा, इसको स्टार्टिंग में ला करके रख दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। इतना हो जाने के बाद अब इस फोटो का बैकग्राउंड रिमूव कर दीजिएगा। करने के लिए नीचे से आगे की तरफ चलिएगा, कट आउट पे क्लिक कीजिएगा, रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक करके ऑटोमेटिक फोटो से बैकग्राउंड रिमूव कर दीजिएगा, डन पे क्लिक कर दीजिएगा। लीजिए आपका वीडियो बन के तैयार हो चुका है। अब इसमें मुझे बस राधे कृष्णा का फोटो पीएनजी ऐड करना है। करने के लिए आप स्टार्टिंग में आ जाइएगा, ऐड ओवरले पे क्लिक कीजिएगा, राधे कृष्णा लिख करके आपको एक फोटो दे देंगे, डायरेक्ट उसको आप ऐड कीजिएगा। तो हम फोटो पे क्लिक कर लेते हैं और उस टेक्स्ट को हम यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। तो हम उस टेक्स्ट को ऐड कर लिए, ऐड वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा, कट पे क्लिक कीजिएगा, कुछ इस प्रकार से ऐड हो जाएगा। उसके बाद इसको आप इक्वल साइज में कर लीजिएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद इसको आप छोटा बड़ा करना चाहते हैं कर सकते हैं, जहां पर एडजस्ट करना चाहते हैं ले जा करके आप रख दीजिएगा। इतना हो जाने के बाद अब इसमें थोड़ा बहुत हम कलर ग्रेडिंग कर लेते हैं, क्योंकि हमारा जो VIDEO CLIP है राधे कृष्ण वाला वो ब्लू टाइप का है और हमारा जो फोटो है वो थोड़ा सा अलग है, तो इसको भी मुझे ब्लू टाइप का करना है। तो सिंपल हम मेन फोटो पे क्लिक करेंगे, नीचे से आगे की तरफ चलिएगा, आगे आपको देखने को मिल जाएगा एडजस्ट, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फिल्टर, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। मुझे ब्लू टाइप का करना है तो यहाँ से आप देख लीजिएगा कौन सा जो फिल्टर है जो ब्लू टाइप का कर देगा। तो यहाँ पर एक है ब्लैक आइस, इसको हम अप्लाई करके देख लेते हैं। हाँ बिल्कुल ये ब्लू टाइप का कर दिया। उसके बाद आप एडजस्ट पे क्लिक कीजिएगा, थोड़ा बहुत ब्राइटनेस वगैरह कम कर लीजिएगा, कंट्रास्ट पे क्लिक करके हम इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर लेते हैं। उसके बाद सेचुरेशन पे क्लिक करके आप कम बेस करके देख लीजिएगा, एक्सपोजर पे क्लिक करके हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं। इसी प्रकार से आप अपना देख लीजिएगा, सभी फोटो का कलर ग्रेडिंग अलग होगा तो आप अपना देख लीजिएगा। उसके बाद डन पे क्लिक कीजिएगा। लीजिए हमारा वीडियो बन के तैयार हो चुका है। चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं। वीडियो बन जाने के बाद सेव करने के लिए क्वालिटी पे क्लिक कीजिएगा, क्वालिटी देख लीजिएगा, एरो पे क्लिक करके इसको आप गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में।